हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है आपके अपने यूट्यूब चैनल पर। दोस्तों, आज मैं आप लोगों के लिए MP gk का सेट नंबर 11 लेकर आया हूं, जिसमें MP gk के सर्वश्रेष्ठ प्रश्न लिए गए हैं, जो कि एमपी सरकार की किसी भी परीक्षा में पूछे ही जाएंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं, लेकिन यदि आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन के बटन भी जरूर दबा लीजिए, ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। चलिए देखते हैं आज का पहला प्रश्न। आज का पहला प्रश्न है, भारत भवन के वास्तुकार कौन है? पूछा गया आपसे, भारत भवन के वास्तुकार कौन है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है चार्ल्स कोरिया। भारत भवन के वास्तुकार हैं चार्ल्स कोरिया। भारत भवन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में स्थित है। मध्य प्रदेश के सीएम हैं शिवराज सिंह चौहान और मध्य प्रदेश की गवर्नर हैं आनंदीबेन पटेल। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दो, भीलों का निवास स्थल क्या कहलाता है? पूछा गया आपसे, भीलों का निवास स्थल क्या कहलाता है? तो इसका आंसर है फाल्या। भीलों के निवास स्थल को फाल्या कहा जाता है और भील मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है। भील जनजाति को भारत का बहादुर धनुष पुरुष भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तीन, नागाजी का मेला किस जिले में लगता है? पूछा गया आपसे, नागाजी का मेला किस जिले में लगता है? तो इसका राइट आंसर है मुरैना जिले में। नागाजी का मेला मुरैना जिले में लगता है और मुरैना चंबल नदी के किनारे स्थित एक शहर है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चार, होशंगाबाद शहर के संस्थापक कौन है? पूछा गया आपसे, होशंगाबाद शहर के संस्थापक कौन है? तो इसका राइट आंसर है होशंग शाह। होशंगाबाद शहर की स्थापना होशंग शाह ने की थी और होशंग शाह का मकबरा मांडू में स्थित है। इसे भी आपको याद रखना है, यह पूछा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, हीरा भूमिया का मेला कहाँ लगता है? पूछा गया आपसे, हीरा भूमिया का मेला कहाँ लगता है? तो इसका जो राइट आंसर वह है ग्वालियर में। हीरा भूमिया का मेला ग्वालियर शहर में आयोजित किया जाता है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। दोस्तों यदि वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें और इस वीडियो को अपने दोस्तों में भी जरूर शेयर करें। अगला प्रश्न है हमारा, राज्य जनजाति संग्रहालय कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे, राज्य जनजाति संग्रहालय कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है भोपाल में। मध्य प्रदेश का राज्य जनजाति संग्रहालय भोपाल में स्थित है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सात, मध्य प्रदेश का राज्य पशु क्या है? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश का राज्य पशु क्या है? तो इसका राइट आंसर है बारहसिंगा। मध्य प्रदेश का राज्य पशु बारहसिंगा है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक आठ, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून कब प्रभावी हुआ था? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून कब प्रभावी हुआ था? तो इसका राइट आंसर है एक मार्च 2014 को। मध्य प्रदेश में राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा कानून एक मार्च 2014 को प्रभावी हुआ था। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक नौ, बाज बहादुर महल कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे, बाज बहादुर महल कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है मांडू में। बाज बहादुर का महल मांडू में स्थित है और मांडू को सिटी ऑफ जॉय के नाम से भी जाना जाता है, इसे भी आप याद रखें।
आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक दस, व्हाइट टाइगर क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? पूछा गया आपसे व्हाइट टाइगर क्षेत्र का दूसरा नाम क्या है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है बांधवगढ़। बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान सफेद बाघों के लिए जाना जाता है और बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान उमरिया जिले में स्थित है। इसे वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में बनाया गया था। तो आपको याद रखना है बांधवगढ़ राष्ट्रीय उद्यान का जो गठन है वह वर्ष उन्नीस सौ अड़सठ में किया गया था और यह मध्य प्रदेश के उमरिया जिले में स्थित है और यह सफेद बाघों के लिए प्रसिद्ध है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक ग्यारह, होशंग शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे होशंग शाह का मकबरा कहाँ स्थित है? तो दोस्तों होशंग शाह का जो मकबरा है वह मांडू में स्थित है और मांडू को सिटी ऑफ जॉय भी कहा जाता है, इसे आपको याद रखना है। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बारह, पंडित कुमार गंधर्व समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? पूछा गया आपसे पंडित कुमार गंधर्व समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? तो इसका जो राइट आंसर है वह है देवास में। पंडित कुमार गंधर्व समारोह का आयोजन मध्य प्रदेश के देवास जिले में किया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेरह, रातापानी बांध कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे रातापानी बांध कहाँ स्थित है? तो इसका जो राइट आंसर वह है रायसेन जिले में। रातापानी बांध रायसेन जिले में स्थित है और इसके अतिरिक्त आपको रातापानी बाघ अभ्यारण्य भी पूछा जाता है, यह भी रायसेन जिले में स्थित है। तो आप याद रखें रातापानी बांध की बात की जाए तो यह रायसेन जिले में है और रातापानी बाघ अभ्यारण्य की बात की जाए तो वह भी रायसेन जिले में ही स्थित है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चौदह, काली सिंध नदी किस जिले से निकलती है? पूछा गया आपसे काली सिंध नदी किस जिले से निकलती है? तो इसका राइट आंसर है इंदौर। काली सिंध नदी इंदौर जिले से निकलती है और इंदौर को मध्य प्रदेश की व्यावसायिक राजधानी भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक पंद्रह, राजबाड़ा महल कहाँ स्थित है? पूछा गया आपसे राजबाड़ा महल कहाँ स्थित है? तो इसका राइट आंसर है इंदौर में। राजबाड़ा महल होलकरों के द्वारा बनवाया गया था और यह खान नदी के तट पर स्थित है। तो आपको याद रखना है जो राजवाड़ा महल है वह इंदौर में खान नदी के तट पर स्थित है। तो आप इसे भी याद रखें कि यह किस नदी के तट पर स्थित है। आगे चलते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक सोलह, सिंगरौली जिला विधिवत रूप से कब अस्तित्व में आया? पूछा गया आपसे सिंगरौली जिला विधिवत रूप से कब अस्तित्व में आया? तो इसका राइट आंसर है चौबीस मई दो हज़ार अठारह को सिंगरौली मध्य प्रदेश का जिला बना था और सिंगरौली मध्य प्रदेश राज्य का पचासवां जिला बना था, इसे भी आप याद रखें। और इसे सीधी से विभाजित करके बनाया गया था। सिंगरौली को मध्य प्रदेश की ऊर्जा राजधानी भी कहा जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक सत्रह, मध्य प्रदेश में गुप्तकालीन शिव मंदिर कहाँ पर है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में गुप्तकालीन शिव मंदिर कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर है भूमर और यह मध्य प्रदेश के सतना जिले में स्थित है। तो इसे भी आपको याद रखना है। आगे बढ़ते हैं दोस्तों अगले प्रश्न की ओर।
दोस्तों, यदि आप लोगों को वीडियो पसंद आ रहा हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और यदि आप लोगों को MP police exam 2016, 2017, MP police sub inspector exam 2016, 2017, SSC GD constable exam 2019, इन सभी परीक्षाओं के प्रीवियस ईयर्स पेपरों के जीके, जीएस और साइंस के क्वेश्चंस की वीडियो देखना है तो आप उन्हें मेरे चैनल की प्लेलिस्ट में जाके वहां से देख सकते हैं। और आप इन सभी वीडियो की पीडीएफ फाइल मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन करके वहां से फ्री में डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश में एस्बेस्टास किस जिले में पाया जाता है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश में एस्बेस्टस किस जिले में पाया जाता है? तो इसका आंसर है झाबुआ जिले में। मध्य प्रदेश में एस्बेस्टस झाबुआ जिले में पाया जाता है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक उन्नीस, किस वंश के राजा ने अरबों को हराया था? पूछा गया आपसे किस वंश के राजा ने अरबों को हराया था? तो इसका जो राइट आंसर है गुर्जर प्रतिहार वंश। गुर्जर प्रतिहार वंश के राजा ने अरबों को हराया था और गुर्जर प्रतिहार वंश का सबसे शक्तिशाली राजा मिहिर भोज था। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक बीस, राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर में सर्वाधिक कमी किस संभाग में हुई है? पूछा गया आपसे राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर में सर्वाधिक कमी किस राज्य में हुई है या सॉरी किस संभाग में हुई है? तो इसका जो राइट आंसर वह है रीवा संभाग में। राज्य की जनसंख्या वृद्धि दर में सर्वाधिक कमी रीवा संभाग में हुई है। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक इक्कीस, प्रदेश का एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना कहाँ पर है? पूछा गया आपसे प्रदेश का एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना कहाँ पर है? तो इसका राइट आंसर है बैतूल में। प्रदेश का एकमात्र घड़ी बनाने का कारखाना बैतूल में स्थित है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक बाईस, मध्य प्रदेश के किस शहर में पहली आईएसओ द्वारा प्रमाणित जेल है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश के किस शहर में पहली आईएसओ द्वारा प्रमाणित जेल है? तो इसका राइट आंसर है भोपाल, और भोपाल मध्य प्रदेश राज्य की राजधानी है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक तेईस, मध्य प्रदेश के किस शहर में पशुपतिनाथ मंदिर है? पूछा गया आपसे मध्य प्रदेश के किस शहर में पशुपतिनाथ मंदिर है? तो इसका राइट आंसर है मंदसौर में। मध्य प्रदेश के मंदसौर में पशुपतिनाथ का मंदिर स्थित है और पशुपतिनाथ का जो मंदिर है वह मंदसौर में शिवना नदी के किनारे स्थित है। इसकी तुलना नेपाल के पशुपतिनाथ मंदिर से की जाती है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक चौबीस, ध्रुपद समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? पूछा गया आपसे ध्रुपद समारोह कहाँ आयोजित किया जाता है? तो इसका आंसर है भोपाल में। प्रत्येक वर्ष ध्रुपद समारोह का आयोजन मध्य प्रदेश की राजधानी भोपाल में किया जाता है। आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, किस जनजाति का संबंध गोल गधेड़ो विवाह से है? पूछा गया आपसे किस जनजाति का संबंध गोल गधेड़ो विवाह से है? तो इसका राइट आंसर है भील जनजाति का। गोल गधेड़ो विवाह का संबंध भील जनजाति से है और भील मध्य प्रदेश की सबसे बड़ी जनजाति है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 26, राजा महिष्मत ने नर्मदा के किनारे महिष्मती महेश्वर की स्थापना की, वे किस वंश के थे? पूछा गया आपसे, राजा महिष्मत ने नर्मदा के किनारे महिष्मती महेश्वर की स्थापना की, वे किस वंश के थे? तो इसका राइट आंसर है हैहय वंश के। राजा महिष्मत जिन्होंने महेश्वर शहर की स्थापना की वह हैहय वंश के थे और महेश्वर नर्मदा नदी के किनारे स्थित है और इस वंश का वास्तविक संस्था जो संस्थापक था वह कृष्ण राज था। चलिए आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा प्रश्न क्रमांक 27, ब्रेडरी नामक जाति का बारहसिंगा केवल एक ही राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। पूछा गया आपसे, ब्रेडरी नामक जाति का बारहसिंगा केवल एक ही राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है और उसका नाम बताना आपको, तो राइट आंसर है कान्हा किसली में। ब्रेडरी नामक जो बारहसिंगा होता है वह कान्हा किसली राष्ट्रीय उद्यान में पाया जाता है। कान्हा किसली मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है। इसका जो क्षेत्रफल है कुल वह 940 वर्ग किलोमीटर है। तो इसका क्षेत्रफल भी आप याद रखें, यह पूछा जाता है। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा, मध्य प्रदेश का पहला हिंदी मासिक नवजीवन कब प्रकाशित हुआ था? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश का पहला हिंदी मासिक नवजीवन कब प्रकाशित हुआ था? तो राइट आंसर है 1915 में। आगे चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न हमारा, मध्य प्रदेश राज्य की कौन सी नदी सर्वाधिक मृदा अपरदन करती है? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश राज्य की कौन सी नदी सर्वाधिक मृदा अपरदन करती है? तो इसका राइट आंसर है चंबल नदी। मध्य प्रदेश राज्य की चंबल नदी सर्वाधिक मृदा अपरदन करती है। चंबल यमुना की सहायक नदी है। इसका उद्गम इंदौर के महू के निकट जानापाव पहाड़ी से हुआ है। तो आप याद रखेंगे जो चंबल है वह यमुना की सहायक नदी है और इसका उद्गम इंदौर के निकट महू से जानापाव पहाड़ी से हुआ है, तो इसे भी आप याद रखें। चलिए आगे बढ़ते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला प्रश्न है हमारा प्रश्न क्रमांक 30, मध्य प्रदेश की बेतवा नदी का उद्गम कहाँ से है? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश की बेतवा नदी का उद्गम कहाँ से है? राइट आंसर है रायसेन जिला के कुमरा गांव से। बेतवा नदी का उद्गम रायसेन जिला के कुमरा गांव से हुआ है और यह यमुना की सहायक नदी है और इसे मध्य प्रदेश की गंगा भी कहा जाता है। तो आपसे सीधा पूछा जा सकता है मध्य प्रदेश की गंगा किसे कहा जाता है? तो आपको याद रखना है बेतवा नदी को मध्य प्रदेश की गंगा कहा जाता है और इसका उद्गम रायसेन जिला के कुमरा गांव से हुआ था और यह यमुना नदी की सहायक नदी है। आगे चलते हैं दोस्तों। दोस्तों यहाँ पर मैंने आप लोगों के लिए क्विज रखा हूँ जिसका आंसर आप लोगों को मुझे कमेंट करके बताना है। तो आज की जो क्विज है, मध्य प्रदेश विधानसभा का अधिवेशन कौन बुलाता है? पूछा गया आपसे, मध्य प्रदेश विधानसभा का अधिवेशन कौन बुलाता है? तो इसका राइट आंसर आप लोग मुझे कमेंट करके बताएं और वीडियो पसंद आया हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें और मेरे चैनल को भी जरूर सब्सक्राइब कर लें ताकि ऐसे इंपॉर्टेंट एजुकेशनल वीडियो के नोटिफिकेशन आप तक आसानी से पहुंचते रहें। जय हिंद दोस्तों।